आज हम लोग सेशन 8 टेक्स्ट रैपिंग के बारे में जानेंगे। टेक्स्ट रैपिंग होता क्या है और कैसे इसे अप्लाई करते हैं। तो पहले टेक्स्ट रैपिंग के बारे में जान लेते हैं। जैसे एक पेज आपने यह लिया हुआ और इस पर आपने एक फिगर इंसर्ट और कुछ टेक्स्ट लिखा आपने और कोई फिगर इंसर्ट कर दिया। तो आप ऐसा देखते हैं कि यह फिगर यहाँ पे इंसर्ट होता है, इसमें जब फिगर इंसर्ट होता है तो टेक्स्ट कुछ ऊपर आ जाते हैं, बीच में फिगर आ जाता है और नीचे टेक्स्ट हो जाता है। अब यहाँ पे आसपास की बहुत सारी प्लेस खाली रह जाती है, जो दिखने में काफ़ी ऑड फील होता है। तो हम करते क्या है, टेक्स्ट रैप का इस्तेमाल करके फिगर को फिक्स पोजीशन पे रख देते हैं, जिससे जिससे कि टेक्स्ट और फिगर का कॉम्बिनेशन एक बेहतर तरीके से दिखे और हमारा पेज ऑड न लुक में न हो। ठीक है, तो हम आज इसे जानेंगे कैसे इसे अप्लाई करेंगे और होता क्या है। पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि क्या है टेक्स्ट रैपिंग। तो adding image is a great way to enhance the look of Microsoft Word document, but if the text wrapping around the object is not formatted correctly, it can make entire document look poorly prepared and unprofessional. In this session, we learn how to get the most out of Word text wrapping object. जैसे मैंने भी बताया कि जब हम अगर सही ढंग से उसे प्लेस नहीं करते हैं तो काफ़ी और दिखेगा, अगली दिखेगा। साथ ही साथ आ, ऐसा महसूस होगा कि किसी ऐसे व्यक्ति ने उसे बनाया जो कि वर्ड को नहीं जानता। तो टेक्स्ट रैपिंग क्या है यह देख लेते हैं। तो text wrapping is a feature supported by word processor that enable you to surround a picture diagram with a text. The text wrap around the graphics object insert in the document. तो टेक्स्ट रैप क्या है? The text wrap is the feature supported by word processor that enable you to surround a picture diagram with a text. Wrap around the text, the, the text wrap around the graphics object inserted in the document. अब इसका स्टेप हम जान लेते हैं कैसे हम इंसर्ट करेंगे टेक्स्ट रैप को। तो इसके लिए थोड़ा सा छोटा करते हैं, अब ठीक है।
अब देख लेते अगला स्टेप है select the image you want to wrap text around. जैसे ही हम उस इमेज को सेलेक्ट करते हैं, एक फॉर्मेट टैब जैसे यहाँ दिख रहा है आपको, the format tab will automatically appear on the ribbon. तो फॉर्मेट टैब ऑटोमेटिक आ जाएगा जब हम सेलेक्ट करेंगे इमेज को। Second, on the format tab click on the wrap text command in the arrange group. Arrange group में देखिए यहाँ पे जो रैप टेक्स्ट है इस पे हम क्लिक करते हैं। Then however the mouse over the various text wrapping option. अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे टेक्स्ट रैपिंग ऑप्शन हैं, कौन कौन से मैं दिखा दूँ आप लोगों को। इन लाइन विथ टेक्स्ट, देखिए लाइन के साथ, square, tight through, top and bottom, behind. Behind का मतलब होता है नीचे जो इमेज होगा वह टेक्स्ट के नीचे चला जाता है, टेक्स्ट ऊपर होगा इमेज पीछे जस्ट उसके। In front of text, text रहेगा नीचे और ऊपर उसके इमेज आ जाएगा। फिर एडिट रैप पॉइंट, अब रैप पॉइंट को अपने अकॉर्डिंग हम एडिट कर लेते हैं, उसे बोलते हैं एडिट रैप पॉइंट। तो ये सारे ऑप्शन हैं टेक्स्ट रैपिंग के, हम इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं, या आप उससे भी ज़्यादा चाहते हैं तो मोर लेआउट ऑप्शन में ही जा सकते हो, जहाँ पे कई सारे और ऑप्शन आ जाएंगे इससे रिलेटेड। बट सामान्य तौर से हम लोग बिहाइंड टेक्स्ट इन फ्रंट का इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें से हम एक सेलेक्ट कर लेंगे। फिर क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा। तो जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो हमारा टेक्स्ट रैप कुछ इस तरह दिखेगा। The text will wrap, the text will be wrap around the image. देखिए अब यहाँ पे यह इमेज है और देखिए यहाँ पे मैसेजिंग जो लिखा हुआ टेक्स्ट है। अब इससे क्या होगा, इससे पहले कैसा दिख रहा था अभी दिखा देते हैं हम लोगों को। देखिए कुछ ऐसा था, ये चीज़ें लिखी गई थी। देखिए कुछ यहाँ पे है टेक्स्ट, कुछ यहाँ पे इमेज बीच में आ गया। अब क्या होगा, जब हम टेक्स्ट रैप कर दिए तो ये लुक, इसका लुक बेहतर हो गया। अब इमेज, आपका इमेज एक तरफ आ जाता है और टेक्स्ट दूसरी तरफ। अब दिखने में बेहतर है यह तक, और काफ़ी स्पेस भी इससे बचती है। तो टेक्स्ट रैप का मेन फीचर या उद्देश्य इसका है कि आपके वर्ड डॉक्यूमेंट को बेहतर बनाना। तो फिर से इसके एक स्टेप को फिर से हम देख लेते हैं कि कैसे कैसे हम टेक्स्ट रैप का यूज करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहला select the image you want to wrap text around, the format tab will be automatically appear in the ribbon, format tab आ जाएगा। फिर on the format tab click on the wrap text command in the arrange group, wrap text पे क्लिक करेंगे। फिर hover the mouse over the various text wrapping option, कोई भी हम जिसको चाहिए यूज करना उसे हम सेलेक्ट करेंगे। Text wrap will be the text will wrap around the image की तरह चारों तरफ रैप्ड हो जाएगा। एक और तरीका जिससे आप रैप कर सकते हैं टेक्स्ट को, इसके लिए क्या करेंगे उसे भी मैं बता देता हूँ आप लोगों को। जो सेकेंड टाइप है जिससे हम टेक्स्ट रैप कर सकते हैं, इसके लिए इमेज, इमेज को आप सेलेक्ट करिए और उस पर राइट बटन क्लिक करते हैं। जैसे ये इमेज है, इसको हम सेलेक्ट किए और राइट माउस का राइट बटन क्लिक करते हैं। जो ही राइट बटन क्लिक करेंगे, यह देखिए यह एक ओपन हो जाएगा पॉपअप मेनू। इसमें कट, कॉपी, पेस्ट एक्सेट्रा आएगा। इसी में होगा टेक्स्ट रैप। टेक्स्ट रैप हम सेलेक्ट करते हैं और वही जो ऑप्शन पीछे थे वो सारे ऑप्शन यहाँ पे भी शो करेंगे। तो जो भी रैप आपको यूज करना है उसे आप सेलेक्ट कर सकते हो, उसे आप सेलेक्ट करके टेक्स्ट रैप कर सकते हैं। यह कौन सा है? सबसे पहला सेलेक्ट द इमेज, इसमें स्टेप होगा पहला select the image, second right click on a mouse, यानी click the right button of a mouse, popup menu appear will appear, select the text wrap, then option present in the text wrap, option को सेलेक्ट कर लेंगे और हमारा टेक्स्ट रैप, अ, हो जाएगा, यानी आप जो भी इमेज है वो टेक्स्ट रैप हो जाएगा। इसके टाइप को पहले हम भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे text layout, text wrap layout जो है वह क्या है इसको जान लेते हैं और उसका यूजेज क्या है। अब यह है एक पहला स्क्वायर, जो स्क्वायर हम सेलेक्ट करते हैं तो text wrap text around the square border of an inserting image. Tight क्या है, to wrap text around the irregular shape image. Top and bottom, to keep image in between text and top and bottom side. Behind the text, use the image as a watermark behind the text. In the front, to display the image over the text. तो ये टाइप है और इसके यूजेस क्या है यह भी दिया हुआ है। इस तरह से यह सेशन खत्म होता है।
आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.